नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। bihar विधानसभा चुनाव तो खत्म हो गए और नई सरकार का गठन हुए भी दो महीने से ऊपर हो चुका है, लेकिन इन सब के बीच तमाम जो राजनीतिक पार्टियां हैं वो अभी भी अपनी समीक्षा करने में लगातार लगी हुई है कि उनसे bihar विधानसभा चुनाव में क्या कुछ गलतियां हो गई, क्यों वो जीत नहीं पाए, इसको लेकर लगातार वो समीक्षा कर रहे हैं। इसी कड़ी में अगर हम बात करें राजद की, तो राजद तो इस बार bihar विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। कुछ सीटों के फर्क से ही वो जीतते जीतते रह गई और इस बात का मलाल लगातार राजद को सता रहा है। शायद यही वजह है कि लगातार इस समीक्षा बैठकें की जा रही है, इसको लेकर कमेटियां बनाई जा रही है और एक बार फिर से tejashwi yadav ने bihar विधानसभा चुनाव में हुई गलतियों का कारण खोजने के लिए दो जांच कमेटियां बनाई है, एक उत्तर bihar के लिए और दूसरा दक्षिण bihar के तमाम विधानसभा सीटों के लिए। और इन दोनों ही जांच कमेटियों को इकतीस तारीख तक सारी रिपोर्ट जमा करनी है। इसके अलावा और क्या कुछ खबर है आपको बताते हैं। bihar विधानसभा चुनाव में हार के कारणों की समीक्षा के लिए राजद ने दो जांच समितियों का गठन किया है। इनमें एक सीमित उत्तर तो दूसरी दक्षिण bihar की सीटों से जुड़ी चुनाव संबंधी शिकायतों की जांच करेगी। उत्तर bihar की शिकायत जांच समिति का संयोजक पूर्व मंत्री डॉक्टर तनवीर हसन को बनाया गया है। शिवचंद्र राम, अरुण कुमार यादव, प्रशांत मंडल इसके सदस्य बनाए गए हैं, जबकि दक्षिण bihar के लिए बनी समिति के संयोजक पूर्व मंत्री श्याम रजक बनाए गए हैं। इस समिति में रविंद्र सिंह, निराला यादव और मदन शर्मा को सदस्य बनाया गया है। पार्टी के प्रदेश महासचिव आलोक कुमार मेहता द्वारा जारी इस पत्र में कहा गया है कि कोई भी उम्मीदवार या पार्टी नेता चुनाव के संदर्भ में शिकायत या सुझाव देना चाहते हैं तो वो पाँच जनवरी तक अपने जोन के प्रभारी के पास प्रदेश कार्यालय में दे सकते हैं। जोन प्रभारी सभी पत्रों को उत्तर और दक्षिण bihar की श्रेणी में अलग करके संबंधित समिति को सौंपेंगे। दोनों समितियां इकतीस दिसंबर तक जांच कर अपनी रिपोर्ट अपनी अनुशंसा के साथ प्रदेश अध्यक्ष को सौंप देंगी। तो tejashwi yadav ने जांच कमेटी एक उत्तर bihar और एक दक्षिण bihar में बनाई है ताकि bihar विधानसभा चुनाव में हुई गलतियों को निकाला जा सके, समझा जा सके कि आखिर कहां उनसे भूल हुई है। इतना ही नहीं, पार्टी के तमाम कार्यकर्ता और नेताओं को ये आदेश दिया गया है कि अगर आपको भी किसी भी तरह के सुझाव देने हैं या किसी भी तरह की बात पार्टी को लेकर बतानी है तो आप आसानी से पत्र लिखकर वो सुझाव हम तक पहुंचा सकते हैं। उसके बाद tejashwi yadav इकतीस दिसंबर तक ये रिपोर्ट सब सौंपनी है और उस रिपोर्ट को tejashwi yadav उस पर मंथन करेंगे और उसके बाद आगे की रणनीति तैयार की जाएगी। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।